Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आए मारुति के नेक्सा डीलरशिप पर। हमारे पास है मारुति की प्रीमियम हैचबैक baleno और आज इसका सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है हमारे पास sigma. इसके इंजन ऑप्शन की बात करें तो इसमें अपने पास वन पॉइंट टू लीटर का के सीरीज पेट्रोल इंजन मिलता है विद ड्यूल जेट टेक्नोलॉजी। और इस इंजन की पावर की बात करें तो ये इंजन पावर जनरेट करता है अट्ठासी बी एच पी और एक सौ तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क। ये देखिए, और सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट मिलता है अपने को। इसके बेस वेरिएंट में लगभग सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो अपने को ज़रूरत के होते हैं, केवल इंफोटेनमेंट को छोड़कर। जब आप अंदर जाएंगे, जब बात करते हैं अपन उसकी और इसकी विड्थ की बात करें तो सत्रह सौ पैंतालीस एम एम के आसपास मिलती है अपने को इसकी विड्थ, और लेंथ मिलती है three nine nine zero M M और हाइट मिलती है इसकी पंद्रह सौ एम एम। चलिए इसके फ्रंट प्रोफाइल से शुरू करते हैं और देखते हैं अपने को baleno के बेस वेरिएंट में क्या क्या मिलता है। अपने को इसमें चार चार वेरिएंट मिलते हैं, सिग्मा, डेल्टा, जेटा और अल्फा। और सीएनजी भी अवेलेबल है इसमें। सीएनजी केवल आपको दो ही वेरिएंट में मिलेगी, जो है डेल्टा और जेटा। चलिए इसके फ्रंट प्रोफाइल से शुरू करते हैं। अपने को देखते हैं baleno के इसमें क्या क्या मिलता है sigma में। यहाँ पे ये देखिए सुजुकी का लोगो मिलता है क्रोम में और ग्रिल मिलती है मैट ब्लैक में, लेकिन काफ़ी सही लगती है यार ये ग्रिल। और ड्यूल हॉर्न मिलती है अपने को इसमें, ये देखिए ड्यूल हॉर्न अवेलेबल है इसमें। और ऐसी मिलती है अपने को इसकी रेडिएटर ग्रिल, ये देखिए जो कि मैट ब्लैक में ही है। और यहाँ पर फॉग लैम्प की प्लेसिंग मिलती है, फॉग लैम्प नहीं मिलती अपने को इसमें। ये इसका बेस वेरिएंट है। यहाँ पे मिलता है टोइंग हुक। और इसके हेडलाइट की बात करें तो ये देखिए बेस वेरिएंट में ही अपने को प्रोजेक्टर मिलता है, जो कि हाई बीम लो बीम के लिए यही काम करता है। यहाँ पे मिलता है अपने को इसका टर्न इंडिकेटर। और ऐसा कुछ रहने वाला है इसका ओवरऑल फ्रंट प्रोफाइल, ये देखिए। और विंडशील्ड की बात करें तो ये देखिए ऐसे वाइपर्स मिलते हैं अपने को इसमें, नॉर्मल मिलते हैं, एरो ट्विंस नहीं मिलते। और ऐसा कुछ मिलता है अपने को इसका Side profile, left hand. और इसके ग्राउंड Clearance की बात करें तो अपने को एक सौ सत्तर एम एम का ग्राउंड Clearance मिल जाता है इसमें, ये देखिए। Side profile. व्हील्स की बात करें तो यार व्हील्स पे अपने को व्हील कैप्स नहीं मिलते, लेकिन फ्रंट व्हील में डिस्क ब्रेक अवेलेबल है और रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं अपने को इसमें। और अपोलो का व्हील मिलता है अपने को इसमें, जिसका सेक्शन है ये देखिए one eighty five sixty five R fifteen, पंद्रह इंच का व्हील मिलता है अपने को बेस वेरिएंट में, काफ़ी सही है। और इसके अपर वेरिएंट्स में जाएंगे तो सिक्सटीन इंच का व्हील मिल जाएगा अपने को उसमें। और ऐसा यहाँ पर मिलता है अपने को इसका इंडिकेटर, ये देखिए फेंडर पे मिलता है, जो कि आपको याद दिलाएगा कि ये बेस वेरिएंट चला रहे हैं आप। और यहाँ पे मिलता है अपने को इसका ओ आर वी एम, जो कि मैट फिनिश में मिलता है। और ये इलेक्ट्रिक एडजस्ट वगैरह कुछ नहीं होता, ये देखिए आपको हाथ से ही एडजस्ट करना पड़ेगा। और यहाँ पर मिलता है अपने को इसका डोर हैंडल, जो कि मैट ब्लैक में मिलता है। इसको भी अगर बॉडी कलर कर देते तो यार बाहर से इसको देख के कोई पता नहीं चल बता सकता कि ये बेस वेरिएंट है। बस यहाँ पे अपने को व्हील कवर्स इंस्टॉल करने पड़ेंगे, ये देखिए। और यहाँ पे मिलता है अपने को इसका फ्यूल फिलर कैप, जिसकी Fuel Tank Capacity है थर्टी सेवन लीटर्स। और इसकी माइलेज की बात करें तो ट्वेंटी टू किलोमीटर के अप्रॉक्स मिलती है अपने को इसकी ए आर आई माइलेज। और देखते हैं इसका Rear Profile.
और ऐसा कुछ मिलता है अपने को इसका रियर प्रोफाइल। ये देखिए रूफ पर मिलता है अपने को इसका एंटीना, नॉर्मल एंटीना मिलता है अपने को इसमें। और यहाँ पे मिलता है अपने को इसका स्पॉइलर, जिसमें अपने को हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिलता है। और ये इसका रियर विंडशील्ड। यहाँ पे ये देखिए अपने पास डिफॉगर अवेलेबल है बेस वेरिएंट में भी, ये काफ़ी सही है। और यहाँ पे मिलती है अपने को इसकी टेल लाइट्स, ये देखिए टाइप सी टेल लाइट्स मिलती है। और ये एल ई डी मिलती है अपने को। यहाँ पे मिलता है इसका टर्न इंडिकेटर और ये मिलता है इसका रिवर्स लैम्प। और यहाँ पे मिलता है अपने को रिफ्लेक्टर और फोर पॉइंट पार्किंग सेंसर मिलती है अपने को रियर बम्पर पे। ये देखिए एक दो तीन और चार। और ऐसा कुछ रहने वाला है इसका रियर प्रोफाइल। और यहाँ पे अपने को बूट ओपन करने के लिए रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है, ये देखिए रिक्वेस्ट सेंसर अवेलेबल है बेस वेरिएंट में भी। और तीन सौ अठारह लीटर्स के अप्रोक्स अपने को इसका बूट स्पेस मिलता है। अब अब देखते हैं इसका स्पेयर व्हील। ये देखिए इसका स्पेयर व्हील अपने को यहाँ पर मिलता है। और इसका प्रोफाइल देखते हैं, स्पेयर व्हील का प्रोफाइल मिलता है अपने को one eighty five sixty five R fifteen, जो कि सेम मिलता है बाकी व्हील्स की तरह। ये भी काफ़ी सही है। और पार्सल ट्रे अवेलेबल नहीं है इसमें, लेकिन अपने को हुक मिलते हैं, आप पार्सल ट्रे एसेसरीज के तौर पर ले सकते हैं। चलिए अब चलते हैं अंदर और चेक करते हैं इसका इंटीरियर। और अंदर जाने से पहले एक बार आपको इसकी की दिखा देता हूँ कैसी मिलती है अपने को इसकी की। ये देखिए baleno के बेस वेरिएंट में भी अब अपने को ऐसी की मिलने लगी है जिसमें लॉक और अनलॉक का स्विच मिलता है। दोनों की ऐसी मिलती है, ये देखिए इसमें लॉक और अनलॉक का स्विच मिलेगा। और यहाँ पे मिलता है अपने को की होल। चलते हैं गाड़ी के अंदर, देखते हैं इसका ड्राइवर साइड डोर। ये देखिए ऐसा कुछ मिलता है अपने को इसका ड्राइवर साइड डोर। यहाँ पर सॉफ्ट टच अवेलेबल है, ये देखिए। और ड्यूल टोन मिलता है अपने को नेवी ब्लू और ब्लैक में। और यहाँ पे ऑल फोर पावर विंडोज के स्विच मिलते हैं। एक बार फिर से बता देता हूँ हमको, ये इसका बेस वेरिएंट है, इसी में अपने को all four power power windows मिलते हैं और driver power window auto down के साथ अवेलेबल है। ऑटो डाउन अवेलेबल है, ऑटो अप अवेलेबल नहीं है इसमें। और यहाँ पे लॉक डोर्स को लॉक अनलॉक करने के लिए और ये पावर विंडोज को लॉक अनलॉक करने के लिए यहाँ पे मिलता है अपने को डोर हैंडल और बोतल होल्डर, स्टोरेज स्पेस और स्पीकर अवेलेबल नहीं है इसमें। ये देखिए प्लेसिंग दी गई स्पीकर्स की, लेकिन स्पीकर अपने को इसमें नहीं मिलते हैं। केवल इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलता इसमें, बाकी सारे फीचर्स मिल जाते हैं इसके बेस वेरिएंट में भी। और यहाँ पे ये देखिए स्मार्ट हाइब्रिड को ऑन ऑफ करने के लिए मिलता है, यहाँ से ऑटो ऑन ऑफ के लिए। माइक्रो हाइब्रिड के साथ आती है baleno. और यहाँ पे मिलता है अपने को हेडलाइट लेवलर। एक बार की इंसर्ट करते हैं और देखते हैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। और ये देखिए अगर एसी वेंट्स को आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए अपने को टेक्सचर मिलता है अलग से, और यहाँ पे सिल्क ग्रे कलर का इंसर्ट मिलता है। और ड्यूल टोन मिलता है अपने को इसका डैशबोर्ड। ये देखिए ड्यूल टोन डैशबोर्ड अवेलेबल है इसमें। ये देखिए यहाँ पे ग्रे मिलता है और यहाँ पे मिलता है अपने को ब्लैक।
और यहाँ पे कोई भी इंफोटेनमेंट सिस्टम अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप एसेसरीज के तौर पर ले सकते हैं नेक्सा से, जो अपने को डेल्टा में मिलता है वो वाला इंफोटेनमेंट आपका इसके में इंस्टॉल हो जाएगा। और यहाँ पे मिलता है अपने को इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। एक बार की ऑन करके देखते हैं, ये देखिए लेफ्ट हैंड साइड मिलता है अपने को इसका R P M meter, right hand side मिलता है अपने को इसका स्पीडोमीटर, जिसमें टू ट्वेंटी तक की स्पीड मार्किंग की गई है। और यहाँ पे मिलता है अपने को इसकी एम I D. इसमें अपने को सारे इंफॉर्मेशन शो होती है, फ्यूल वगैरह की, टाइम, टेम्परेचर वगैरह, ये सब इसमें अपने को शो हो जाता है। और ऐसा कुछ मिलता है अपने को इसका steering wheel, D cut steering wheel मिलता है अपने को, ये थोड़ा स्पोर्टी सा लगता है। यहाँ पे सुजुकी का लोगो और सिल्वर कलर की रिंग मिलती है अपने को इसमें। ये देखिए स्टीयरिंग भी काफी सही लगता है। और ये देखिए इसका सेंटर कंसोल, यहाँ पे कोई भी इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल, नहीं मिलता है। यहाँ पे ए सी के वेंट्स, हजार लाइट का स्विच, और बेस वेरिएंट में ही अपने को ये देखिए ऑटोमेटिक ए सी मिल जाता है। ये काफी सही मिलता है अपने को इसमें। और यहाँ पे कोई भी पावर सॉकेट वगैरह अवेलेबल नहीं। यहाँ पे मिलता है अपने को twelve volt socket, U S B वगैरह का आप इसमें इंस्टॉल करवा सकते हैं, वैसे अपने को स्टैंडर्ड नहीं मिलता है। यहाँ पे स्टोरेज स्पेस और दो कप होल्डर मिलते हैं और फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है baleno. यहाँ पे मिलता है अपने को इसका हैंड ब्रेक और यहाँ पे फिर से स्टोरेज स्पेस, कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह इसमें नहीं मिलता है। ये इसका बेस वेरिएंट है। और ग्लव बॉक्स की बात करें तो ये देखिए काफ़ी डीप ग्लव बॉक्स मिलता है अपने को इसमें। चलिए इसको बंद कर देते हैं। और यहाँ पर अवेलेबल है इसका सनसेट, इसमें कोई भी वैनिटी मिरर अवेलेबल नहीं है। और ये इसका I R V M जो कि डे नाइट के लिए एडजस्ट होता है, ये देखिए मैनुअल है, ऑटोमेटिक नहीं है। और यहाँ पे को पैसेंजर के लिए इस पर भी कोई भी वैनिटी मिरर वगैरह अवेलेबल नहीं है। और यहाँ पे अपने को ग्रैब हैंडल मिलते हैं, ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट मिलते हैं, ऐसे नहीं है कि एकदम से जाता है झटके से, ये काफ़ी स्लो जाता है, ये काफ़ी सही। चलिए सीट के एडजस्टमेंट की बात करते हैं, कैसे एडजस्ट होती है इसकी ड्राइवर साइड सीट। और ये देखिए ऐसी कुछ मिलती है अपने को इसकी सीट, जो कि केवल टिल्ट के लिए एडजस्ट कर सकते हैं आप और रिक्लाइन के लिए आगे पीछे कर सकते हैं और इसको पीछे कर सकते हैं रेस्ट के लिए। और यहाँ पे हाइट एडजस्टमेंट अवेलेबल नहीं है इसमें। और ये देखिए अपने को हेडरेस्ट मिलते हैं जो कि एडजस्टेबल है। तो चलते हैं इसके रियर डोर पे और चेक करते हैं इसका रियर सीट स्पेस और कंफर्ट। इस ड्राइवर सीट को मैं मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता हूँ एक बार। यहाँ पर मिलता है अपने को इसका रियर डोर जो कि ड्यूल टोन में मिलता है। ये देखिए यहाँ पे अपने को नेवी ब्लू और ब्लैक में मिलता है। यहाँ पे भी कोई भी स्पीकर वगैरह अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप प्लेसिंग मिलती है, इंस्टॉल करवा सकते हैं। बोतल होल्डर और डोर को ओपन करने के लिए हैंडल, ऐसी कुछ मिलती है अपने को इसकी रियर सीट। ये देखिए। और इसके थाई सपोर्ट की बात करें तो ये देखिए अपने को काफ़ी सही मिलता है थाई सपोर्ट, और कुशनिंग भी काफ़ी सही मिलती है। ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट सीट्स मिलती है अपने को इसमें। आप चेक करते हैं इसका स्पेस। और पीछे के जो दोनों हेडरेस्ट है दो ही मिलते हैं केवल अपने को, पीछे बीच वाले के लिए कुछ भी नहीं मिलता है। और ये दोनों फिक्स्ड है, एडजस्टेबल नहीं है। अब बैठते हैं और स्पेस ये देखिए काफ़ी शानदार स्पेस अवेलेबल है यहाँ पे। ये देखिए, ये वाली सीट मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है और फिर भी मेरे को पाँच इंच के अप्रोक्स लेग रूम मिल रहा है। स्पेस काफ़ी सही मिलने लग गया है baleno में। और ये देखिए पहले से ही काफ़ी सही मिलता था और दो इंच के अप्रोक्स मेरे को हेडरूम मिल रहा है। और यहाँ पे मिलता है पावर विंडो का स्विच दोनों साइड, ये देखिए। और ऐसा कुछ मिलता है अपने को इसका डैशबोर्ड, ये देखिए एक बार फिर से देख लीजिए इसको। और सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें A B S, E B D और फ्रंट व्हील्स में डिस्क ब्रेक। बाकी सेफ्टी फीचर्स की लिस्ट आपकी स्क्रीन पे शो हो रही होगी, ये देखिए। चलिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.